हेलो स्टूडेंट्स, तो अब हम बात करने वाले हैं सर्कल किसी कोऑर्डिनेट एक्सिस, मतलब चाहे वो एक्स एक्सिस पे है या वाई एक्सिस पे है, इंटरसेप्ट जो बनाता है उसकी लेंथ क्या होगी, और बनाता है तो कब बनाता है उसकी कंडीशन क्या है, और नहीं बनाता है या टच करता है तो उसकी कंडीशन क्या है। तो यहाँ पे हेडिंग मैंने लिखी हुई है intercept made by the circle. तो intercept made by circle on X axis, हम ये लिख लेते हैं ऑन एक्स एक्सिस कि भाई एक्स एक्सिस पे सर्कल कितना इंटरसेप्ट बना रहा है। पहले एक्स एक्सिस की कहानी हम यहाँ पे सीख लेते हैं। अब एक्स एक्सिस की कहानी सीखने के लिए जैसे ये हमारे पास सर्कल है, अब सर्कल एक्स एक्सिस के इंटरसेप्ट कट कर, कर रहा है, ये एक्स एक्सिस के साथ इंटरसेप्ट कट कर रहा है। मान लो सर्कल की इक्वेशन है हमारे पास x square plus y square plus two g x plus two f y, हम इधर बना लेते हैं थोड़ा diagram, plus two f y plus c is equal to zero, ये हमारे पास सर्कल की इक्वेशन है। ठीक है, अब हम सर्कल ये है और सर्कल ये इंटरसेप्ट बना रहा है, ये निकालना चाहते हैं कि यार ये कितना बना रहा है, इसकी लेंथ कितनी है। भाई ये एक्स एक्सिस है, ये सर्कल है और ये लेंथ निकालना चाहते हैं। अब देखो सर्कल एक्स एक्सिस को जहां भी काटेगा, भाई मान लो ये पॉइंट है एक्स वन, तो वाई कोऑर्डिनेट क्या होगा जीरो, ये पॉइंट है एक्स टू, तो वाई कोऑर्डिनेट यहाँ पे भी क्या होगा जीरो। तो सर्कल का वाई कोऑर्डिनेट शून्य होगा। ठीक है, तो वाई कोऑर्डिनेट शून्य होगा तो मैं इसमें वाई को जीरो रख देता हूँ इस इक्वेशन में। वाई को पुट करूंगा तो x square plus two g x plus c बराबर शून्य, ये आ गया। अब x square plus two g x बराबर सी बराबर शून्य, ये आ गया, ये क्वाड्रेटिक आ गई। पक्की बात है इस क्वाड्रेटिक के दो रूट होंगे, एक रूट होगा एक्स वन, एक रूट होगा एक्स टू, एक पॉइंट ये होगा और एक पॉइंट ये होगा। ठीक बात। अब हमें इसकी लेंथ निकालनी है कि भाई एक्स इंटरसेप्ट आखिर हमारे पास कितना होगा। तो what is x intercept, mod of x two minus x one, कि एक्स इंटरसेप्ट कितना है, mod of x two minus x one, ये हमारे पास एक्स इंटरसेप्ट है। अब x two minus x one ये हमारे पास एक्स इंटरसेप्ट है, तो ये होगा under root x one plus x two का whole square minus four x one x two. ठीक है, कि x one plus x two का whole square minus four x one x two, ये होगा x one minus x two का होल स्क्वायर का under root mod x two minus x one. अब यहाँ पे sum of the root minus two g होगा, तो x one plus x two minus two g, तो माइनस टू जी का स्क्वायर हो गया four g square minus x one into x two, product of root that will be c, four c. तो हमारे पास एक्स इंटरसेप्ट कितना निकल कर आ गया, two under root g square minus c. This is what x intercept.
ये हमारे पास एक्स इंटरसेप्ट निकल कर आ गया। अब x intercept two under root g square minus c निकल कर आया है, यहाँ पे g square minus c under root के अंदर आया है। अब g square minus c positive भी हो सकता है, नेगेटिव भी हो सकता है, जीरो भी हो सकता है। तो तीनों चारों का मतलब क्या है? तो जी स्क्वायर माइनस सी अगर पॉजिटिव है, that means intercept is real. Intercept is real मतलब circle will intersect x axis at two distinct point. हम इस बात को लिखेंगे यहाँ पे कि जी स्क्वायर माइनस सी अगर पॉजिटिव है, circle will intersect, intersect x axis at two distinct points, at two distinct points, कि भाई सर्कल उसको दो डिस्टिंक्ट पॉइंट पे काटेगा। जैसे ये रहा ये केस, सर्कल एक्स एक्सिस को दो डिस्टिंक्ट पॉइंट पे काट रहा है, ठीक बात। दूसरा, अगर g square minus c zero हो जाए, g square minus c zero हो गया मतलब रूट तो हैं दो, लेकिन दोनों इक्वल हैं। दोनों इक्वल का मतलब क्या कर रहा है, सर्कल एक्स एक्सिस को टच कर रहा है। तो circle will touch x axis, कि भाई सर्कल एक्स एक्सिस को टच करेगा। टच करेगा इसका मतलब जैसे ये सर्कल है, या तो ये केस होगा, ये सर्कल है, या तो ये केस होगा, या फिर ये सर्कल है, या ये केस होगा, ठीक बात। Circle will touch x axis. अगर g square minus c negative हो गया, कि भाई जी स्क्वायर माइनस सी अपना नेगेटिव हो गया, तो भाई circle neither touches nor intersect x axis, कि भाई ना तो एक्स एक्सिस को टच करेगा और ना ही एक्स एक्सिस को काटेगा। Circle neither touches nor intersect, circle neither touches nor intersect x axis, ना तो एक्स एक्सिस को टच करता है, ना ही एक्स एक्सिस को काटता है। इसका मतलब एक्स एक्सिस अगर हमारे पास ये है तो सर्कल या तो बिल्कुल ऊपर रहेगा या सर्कल बिल्कुल नीचे रहेगा, ठीक। तो सर्कल और एक्स एक्सिस की रिलेटिव पोजीशन क्या है, एक्स इंटरसेप्ट क्या है और एक्स इंटरसेप्ट के साथ ये कंडीशंस क्या हैं, ये हमें पता होनी चाहिए। अब जैसे intercept made by x axis, कि भाई एक्स इंटरसेप्ट आया two under root g square minus c, what should be the intercept made by circle on y axis, कि वाई एक्सिस पे क्या होगा जी, वाई एक्सिस पे, इसे मैं हटा देता हूं वाई एक्सिस पे निकालने के लिए। भाई वाई एक्सिस पे निकालने के लिए वाई एक्सिस पे निकालने के लिए वाई एक्सिस पे सर्कल का इंटरसेप्ट निकालना है, ये वाई एक्सिस पे निकालना है, है ना। वाई एक्सिस पे निकालना है तो इसमें क्या होगा हमारे पास, वाई एक्सिस पे निकालना है तो एक्स को शून्य रख देंगे, एक्स को शून्य रखेंगे तो y square plus two f y plus c बराबर जीरो। वैसे ही क्वाड्रेटिक बन रही है लेकिन किसमें बन रही है, एफ और सी में। तो वही सब काम करेंगे तो वाई इंटरसेप्ट बेटा जी दिमाग लगाओ क्या आना चाहिए, two under root f square minus c, कि वाई इंटरसेप्ट हमारे पास क्या आ गया, two under root f square minus c. ठीक बात। अब यहां पे भी f square minus c under root के अंदर है, f square minus c under root के अंदर है, तो वापस वो जो वही केस यहां बनेंगे कि भाई एफ स्क्वायर माइनस सी अगर पॉजिटिव है, एफ स्क्वायर माइनस सी अगर जीरो है और एफ स्क्वायर माइनस सी अगर नेगेटिव है। F square minus c positive है, circle will intersect y axis at two distinct points. ठीक बात। F square minus c zero है तो circle will touch y axis, कि सर्कल वाई एक्सिस को टच करेगा। और f square minus c negative है, circle will neither touches nor intersect y axis. इसका मतलब पहला केस तो ये है, दूसरा केस इस तरह का है और तीसरा केस इस तरीके का है, सर्कल पूरा लेफ्ट में या सर्कल पूरा राइट में। तो किसी भी सर्कल की कोऑर्डिनेट एक्सिस के रेस्पेक्ट में पोजीशन क्या होती है वो हम इस तरीके से देखते हैं कि भाई सर्कल क्या करने वाला है किसके साथ, कि भाई सर्कल किसके साथ आखिर क्या करने वाला है। अब देखो यहां पे जैसे इस इंटरसेप्ट वाले पार्ट को हम geometry से भी देख सकते थे। भाई जो इंटरसेप्ट वाला पार्ट मैंने अभी तो ALGEBRA से बताया बिल्कुल एकदम, लेकिन सर्कल में बहुत सारी चीज़ ऐसी हैं जो अपनी geometry से देखी जा सकती हैं, तो इस चीज़ को हम geometry से भी देख सकते थे। जैसे मान लो मुझे एक्स इंटरसेप्ट निकालना था, तो जैसे ये सर्कल है अपने पास, ठीक, और ये एक्स एक्सिस है और ये इंटरसेप्ट की लेंथ मुझे निकालनी है। अब देखो सर्कल का सेंटर है minus g minus F, circle का सेंटर है माइनस जी माइनस एफ, ये वाई एक्सिस है मान लेते हैं, ठीक है। सर्कल का centre minus g minus F है। अगर मैं सर्कल के सेंटर से किसी भी कोड, ये कोड है इसकी, इस कोड के ऊपर परपेंडिकुलर डाला तो वो इसके मिड पॉइंट पे मिलेगी। ये सर्कल की बेसिक प्रॉपर्टी होती है। ये सर्कल की रेडियस है कि this is what radius of the circle, ये हमारे पास सर्कल की रेडियस है। अब देखो यहां पे ये डिस्टेंस कितनी है, माइनस एफ, यस और नो? ये डिस्टेंस कितनी है? माइनस एफ या माइनस एफ का मोड बोल देते हैं, क्योंकि एफ कहाँ पर है कहाँ नहीं है हमें पता नहीं, तो माइनस एफ का मोड बोल देना या मोड ऑफ एफ बोल देना, ये सबसे सेफ साइड पे है। माइनस एफ का मोड बोलो या मोड एफ बोलो, बात बराबर है। अब ये जो लेंथ है, ये लेंथ पाइथागोरस से निकाली जा सकती है। पाइथागोरस से निकालेंगे तो ये लेंथ कितनी आएगी? ये लेंथ आएगी अपने पास under root R square minus F square. ये length under root R square minus F square है, तो एक्स इंटरसेप्ट क्या है इसका? डबल। तो एक्स इंटरसेप्ट हो गया, what is x intercept? Twice under root R square minus F square. अब आर स्क्वायर की वैल्यू रख दो, twice under root G square plus F square minus C. This is value of R square, F square F square कटा, एक्स इंटरसेप्ट आ गया, तो two under root G square minus C. This is the value of x intercept. तो एक्स इंटरसेप्ट निकालना बहुत ही लड्डू काम है, या वाई इंटरसेप्ट निकालना बहुत ही लड्डू काम है, ठीक है, कि भाई यहाँ पे क्वेश्चन हमारे पास किस तरह के, अब देखते हैं क्वेश्चन किस तरह के बनते हैं। अब क्वेश्चंस किस तरह के बन सकते हैं, जैसे एक तो simple x intercept y intercept निकालो, एक तो ये बन सकता है भाई, जैसे एक चलो क्वेश्चन सीधे बढ़िया वाला लेते हैं, सर्कल की इक्वेशन वाला लेते हैं, ठीक। Find equation of circle, find equation of circle which touches y axis at 0 comma 3 and make an intercept, make an intercept of 8 unit on x axis. चलिए, तो ये हमें क्वेश्चन दे रखा है कि हमें सर्कल की इक्वेशन बतानी है, वो सर्कल वाई एक्सिस को 0,3 पे टच करता है, ठीक, और एक्स एक्सिस पे जो इंटरसेप्ट बनाता है वो 8 यूनिट का बनाता है, कि make an intercept on x axis is 8 unit. अब देखो यार, यहाँ पे अगर डायग्राम सोचें, एक बार रफ डायग्राम सोच लेना चाहिए क्योंकि सर्कल में हम सोच सकते हैं। 0,3 यहाँ पे टच कर रहा है, ये इंटरसेप्ट बना रहा है 8 यूनिट का, तो ये 8 यूनिट हो गया, एक सर्कल इधर आ सकता है, एक सर्कल इधर आ सकता है। तो हम geometry से भी सोच सकते हैं और बिना geometry के भी सोच सकते हैं। बिना geometry के सोचते हैं पहले कि भाई बिना geometry के कैसे सोचें। मान लो सर्कल की इक्वेशन है x square plus y square plus two g x plus two f y plus c is equal to zero.
कि भाई ये सर्कल की इक्वेशन है। सर्कल जीरो कॉमा थ्री पर वाई एक्सिस को टच करता है तो जीरो कॉमा थ्री से पास होता है, हाँ या ना? भाई जीरो कॉमा थ्री ये जो पॉइंट है जीरो कॉमा थ्री ये अपना सर्कल के ऊपर है, तो जीरो कॉमा थ्री सर्कल के ऊपर है तो सेटिस्फाई करा देते हैं। तो zero nine plus six F plus C बराबर zero, zero comma three satisfy करा दिया। वाई एक्सिस को टच करता है, वाई एक्सिस को टच करने की कंडीशन क्या होगी भाई? वाई एक्सिस को टच करता है मतलब एक्स वाई इंटरसेप्ट शून्य, तो एफ स्क्वायर माइनस सी कितना होगा? शून्य। तो एफ स्क्वायर माइनस सी बराबर जीरो, तो सी बराबर एफ स्क्वायर, सी बराबर एफ स्क्वायर यहाँ रख दिया, तो F square plus six F plus nine बराबर शून्य, तो एफ प्लस थ्री का होल स्क्वायर बराबर जीरो, तो एफ कितना आ गया? Minus three. F minus three आ गया तो सी कितना आ गया? नाइन। दो चीज निकल चुकी भाई, दो चीज निकल चुकी। अब बात करते हैं x intercept. X intercept eight unit का दिया है, तो two under root g square minus c is equal to eight, ऐसा गिवन है। अब यहाँ पे ये काटा, ये काटा फोर, तो जी स्क्वायर माइनस नाइन बराबर सिक्सटीन, तो जी बराबर plus minus five, g square twenty five, तो जी बराबर प्लस माइनस फाइव। तो दो सर्कल आएंगे, एक उधर के लिए जी है, एक इधर के लिए जी है भाई। तो what should be the equation of circle? भाई यहाँ पे जी एफ की वैल्यू रख देते हैं, तो x square plus y square, ठीक, plus minus ten x minus six y plus nine is equal to zero. This is what equation of circle. ये सर्कल की इक्वेशन आ गई, चमका जी। अब देखो इसे करने का एक ज्योमेट्रिकल मेथड भी था। क्या ज्योमेट्रिकल मेथड था भाई? ये सर्कल है, ये सर्कल, ये सर्कल है, ये पहले इस वाले सर्कल की बात कर लेते हैं। इस सर्कल का सेंटर का वाई कोऑर्डिनेट कितना होगा? थ्री। भाई सर्कल के सेंटर का वाई कोऑर्डिनेट कितना होगा? थ्री। भाई ये डिस्टेंस थ्री होगी तो वाई कोऑर्डिनेट थ्री होगा, ठीक है। तो वाई कोऑर्डिनेट ये थ्री आ गया कि वाई कोऑर्डिनेट इज थ्री, ठीक। एक्स कोऑर्डिनेट मान लेते हैं, एक्स कोऑर्डिनेट मान लेते हैं कि भाई एक्स कोऑर्डिनेट एच है, तो वाई कोऑर्डिनेट थ्री हो गया, एक्स कोऑर्डिनेट एच हो गया। अब यहाँ पे ये लेंथ थ्री है, ये लेंथ थ्री है और ये लेंथ हमारे पास कितनी है भाई? वाई एक्स इंटरसेप्ट एट, तो ये फोर हो गया। ये थ्री है, ये फोर है, तो ये रेडियस फाइव हो गई, हाँ या ना? भाई ये थ्री है, ये फोर है, तो रेडियस फाइव हो गई। ये भी रेडियस होगा, ये भी रेडियस होगा, तो ये फाइव हो गया, तो सेंटर हो गया फाइव कोमा थ्री, रेडियस हो गई फाइव।
सेंटर हो गया फाइव कोमा थ्री और रेडियस कितनी हो गई फाइव, कि centre is five comma three, radius is five, answer आ गया। इधर जाएंगे तो सेंटर क्या हो जाएगा, minus five comma three centre हो गया, रेडियस फाइव हो गई। तो दो सेंटर हो सकते हैं, five comma three minus five comma three और रेडियस फाइव होगी। ये हमारे पास सर्कल आ गया। geometry से भी कर सकते थे। geometry से करने के सर्कल में हमारे पास आज़ादी है, क्योंकि सर्कल एक ऐसी geometry है जिसके बारे में हम बहुत सारी बातें, बहुत सारा ज्ञान पहले से जानते हैं, इसलिए हम सर्कल में ऐसा काम कर पा रहे हैं। जैसे एक क्वेश्चन और करते हैं, जैसे एक क्वेश्चन और करते हैं इसी में ही, find equation of circle, find equation of circle which touches both coordinate axes, both coordinate axes and passing through या and passing through 1 comma 2, कि भाई 1 कॉमा 2 से पास होता है और दोनों कोऑर्डिनेट एक्सिस को टच करता है। अब देखो दोनों कोऑर्डिनेट एक्सिस को टच करे ऐसे सर्कल की इक्वेशन क्या होगी? What should be the equation of circle which touches both the coordinate axes? अब देखो दोनों कोऑर्डिनेट एक्सिस को टच करे तो सर्कल बच्चों इस तरह का हो सकता है, ठीक, सर्कल इस तरह का हो सकता है, ठीक, सर्कल इस तरह का थर्ड क्वाड्रेंट में हो सकता है, ठीक, सर्कल इस तरह का फोर्थ क्वाड्रेंट में हो सकता है। कि देयर आर फोर पॉसिबिलिटी की सर्कल इन चारों में से कोई सा हो सकता है। अब लेट से सर्कल की रेडियस आर है, पॉजिटिव, सर्कल की रेडियस कितनी है आर, और आर एक पॉजिटिव नंबर है। तो यहाँ पे फर्स्ट क्वाड्रेंट में हो तो ये भी रेडियस है, ये भी रेडियस है, तो सेंटर आर कोमा आर होगा, ठीक। अगर यहाँ रेडियस है तो centre minus R comma R होगा। अगर यहाँ सर्कल का सेंटर है तो centre minus R comma minus R होगा, और अगर फोर्थ क्वाड्रेंट में है तो centre R comma minus R होगा। तो ये चार पॉसिबिलिटी हो सकती हैं अगर सर्कल कोऑर्डिनेट एक्सिस को टच करता है तो, ठीक। लेकिन यहाँ पे हमारा जो क्वेश्चन है उस क्वेश्चन में ये दे रखा है कि सर्कल वन कोमा टू से पास होता है। वन कोमा टू पॉइंट जो है कौन से क्वाड्रेंट में है? फर्स्ट में, सेकंड में, थर्ड में, फोर्थ में? फर्स्ट में। तो फर्स्ट में भाई इन ये जो सर्कल है, ये सर्कल है, ये सर्कल है, तीन, एक दो तीन, ये तीनों फर्स्ट क्वाड्रेंट के किसी पॉइंट को टच कर सकते हैं? नहीं कर सकते।
अब फर्स्ट क्वाड्रेंट के किसी पॉइंट को टच नहीं कर सकते तो ये वहाँ से सवाल ही नहीं होता, ये वहाँ से जाने का सवाल ही नहीं होता। तो ये एक पॉसिबिलिटी है। तो सर्कल का सेंटर वन कोमा टू है, सॉरी सर्कल का सेंटर आर कोमा आर है, रेडियस आर है और वन कोमा टू से पास होता है। ये तीनों पॉसिबिलिटी रूल आउट हो गई हमारे पास कि भाई एक ही पॉसिबिलिटी बची ये कि भाई ये हो सकता है। अब वन कोमा टू सर्कल के ऊपर पॉइंट है तो इन दोनों के बीच की डिस्टेंस भी आर है, रेडियस ही तो चाहिए हमें और चाहिए क्या। तो आर माइनस वन का whole square plus R minus two का होल स्क्वायर बराबर आर स्क्वायर। भाई आर कोमा आर की वन कोमा टू से जो डिस्टेंस है वो आर है अपने पास। अब आर कोमा आर की वन कोमा टू से डिस्टेंस आर है तो बस ये हमारे पास इक्वेशन आ गई। इसको सॉल्व करेंगे, आर स्क्वायर कट जाएगा, R square minus six R plus five is equal to zero. तो radius of circle will be one और फाइव, कि सर्कल की रेडियस वन या फाइव है। ठीक बात बच्चों। तो सर्कल एक्स एक्सिस पे या वाई एक्सिस पे कैसे इंटरसेप्ट बना रहा है और उस इंटरसेप्ट से रिलेटेड किस तरह की चीजें हमारे पास अराइव हो रही हैं, भाई किस तरह की सिचुएशन अराइव हुई कि दोनों को टच कर रहा है तो क्या है, एक को टच कर रहा है एक को काट रहा है तो क्या है। ठीक बात। तो ये था हमारे पास intercept made by circle on coordinate axis और उससे रिलेटेड प्रॉब्लम। उम्मीद करता हूं ये इंटरसेप्ट वाली बात आपको समझ में आई होगी, है ना। तो इस लेक्चर में इतना ही। सर्कल में हमारे दो लेक्चर हो चुके हैं, आगे वाले लेक्चर में अपने आगे, आगे वाले वीडियो में शेयर करूंगा। ठीक है, उम्मीद करता हूं कि आप लोग सर्कल बहुत ही शानदार तरीके से सीख रहे हो। तो इस लेक्चर में इतना ही, धन्यवाद।